Faridabad की नीमका जेल में बंद करीब ढाई हजार कैदियों को नए साल में रेडियो एफएम का तोहफा मिलने जा रहा है। जेल प्रशासन द्वारा खुद का एक रेडियो एफएम स्थापित किया जा रहा है, जिसके माध्यम से जेल में बंद सभी कैदी मनोरंजन कर सकेंगे। इतना ही नहीं, कैदी अपनी फरमाइश से गाने सुन सकेंगे। खास बात यह है कि नीमका जेल के Superintendent जयकिशन छिल्लर की माने तो एफएम को चलाने वाले रेडियो जॉकी भी कैदी ही होंगे, जिन्हें बाकायदा ट्रेनिंग दी गई है। Faridabad की नीमका जेल के अलावा Ambala और पानीपत की जेल में भी इस तरह से रेडियो एफएम स्थापित किए जा रहे हैं।
Faridabad की नीमका जेल के अंदर अपना एक रेडियो एफएम होगा और इस रेडियो एफएम को खुद जेल प्रशासन चलाएगा और Faridabad की जेल के ही नाम से इस एफएम रेडियो में जो रेडियो जॉकी होंगे वो भी जेल के अंदर रहने वाले कैदी होंगे। उनके लिए बाकायदा ट्रेनिंग दी गई है। कुछ कैदियों को, 10 ऐसे कैदियों को ट्रेनिंग दी गई है जो संगीत से लेकर साहित्य और जेल के अंदर की खबरों को एफएम पर प्रसारित करेंगे और जेल में तमाम बंद जो कैदी हैं वो बाकायदा स्पीकर के माध्यम से मनोरंजन कर सकते हैं। और इतना ही नहीं है, ये किस तरह से और बाकी दो जेलें हैं Ambala और पानीपत, वहाँ भी इसी तरह के एफएम लागू कर इंस्टॉल करने की तैयारी की जा रही है। डीजी की तरफ से बात कर लेते हैं, हमारे साथ में एसपी जेल जयकिशन छिल्लर हैं, खुद उनसे ही बात कर लेते हैं। सर, किस तरह का कॉन्सेप्ट है ये एफएम रेडियो अपना चलाएंगे?
जी हाँ, ये हमारे जो डीजी साहब हैं श्री K. Selvaraj जी, उनके आदेश से haryana की तीन जेलों को मुख्य रूप से जो शामिल किया गया है, Faridabad, पानीपत और Ambala, जहां पर एक Tinka Tinka Foundation की जो Founder हैं मैडम VartikaNanda, उनके माध्यम से ऑनलाइन ट्रेनिंग दिलवाई गई है। हमारी जेल की दस टोटल दस inmates को शामिल किया गया है, जिसमें से पांच महिलाएं और पांच पुरुष inmates जो हैं उनको, और बाकी Ambala से छः और पांच पानीपत से inmates को शामिल किया गया है। ये
छिल्लर साहब, छिल्लर साहब एक बीच में मैं सवाल करना चाहूँगा आपसे, जो ये रेडियो जॉकी बनाए गए हैं क्या क्या करेंगे, ये क्या पूरी तरह से ट्रेंड हो चुके हैं, इनका काम क्या रहना है?
हाँ, इनको पूरी तरीके से जो ट्रेनिंग दी गई है और ट्रेनिंग देने के बाद इनका सर्टिफिकेट वगैरह भी डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। इनमें से ही खुद के जो है वो न्यूज़ इकट्ठी कर, करेंगे और जेल के अंदर क्या अच्छा हो रहा है, नियमों की जानकारी देना, उसके साथ साथ मनोरंजन का प्रबंध करना, जो बंदियों की फरमाइश के जो गीत हैं वो बजाना, मनोरंजन के साथ साथ शिक्षाप्रद जो कार्यक्रम है वो यहाँ लागू होंगे, जिससे जेल के अंदर जो अनुशासन है वो भी मेंटेन रहेगा। और इस एफएम रेडियो से जो बंदियों के अंदर जो मानसिक जो तनाव है वो भी कम होगा। इसके साथ साथ बंदियों को बहुत ही महत्वपूर्ण जो जानकारी है वो भी जो है मिलेंगी। इसके साथ साथ जो कुछ नियम कायदे कानून की जो जानकारी उनको देंगे,
वो वो नियम कायदे कानून भी तुरंत उस पर एफएम पे सुनने को मिलेंगे। इसके साथ अभी जिक्र कर रहे थे आप फरमाइश का, कैदियों की फरमाइश वो किस तरह, क्योंकि वो बैरक में बंद है, फरमाइश कैसे पहुंचेगी एफएम तक उनकी?
उसमें जो हम सभी बैरकों के अंदर जो हमारे निगरान और जो नंबरदार वगैरह होते हैं उसके माध्यम से हम एक ऐसा सिस्टम ईजाद करेंगे कि वो कोई भी बंदी अपने नाम से किसी भी गीत की फरमाइश कर सकता है और उस फरमाइश को सेंट्रल लेवल पे जो हमारा स्टेशन होगा रेडियो का, वहाँ पे जो है उसको बजाया जाएगा, ताकि उस बंदी को ये लगे कि आज तेरी चॉइस से कोई गीत जो है बजाया जा रहा है, उसको ताकि अच्छा फील हो।
अच्छा, बात करें रेडियो की, एफएम की, तो इसकी जो रेडिएशन है ये कहाँ तक सुना जा सकता है? क्या jail के अंदर ही सुन सकते हैं या बाहरी लोग भी अगर यहाँ से निकलते हैं रास्ते से तो वो भी कैच करेंगे क्या?
नहीं, इसमें क्योंकि स्पीकर के माध्यम से सिर्फ वायर कनेक्शन है ये, और इसको बाहर जो है प्रसारित नहीं किया जा सकता, jail के अंदर ही रहेगा, jail के inmates के द्वारा ही ये प्रसारण होगा और jail के लिए ही रहेगा ये सिर्फ।
तो ये कब तक शुरू करने की स्थिति में है, कब तक ये इंस्टॉल कर दिया जाएगा?
इसको बहुत जल्दी हम शुरू करने जा रहे हैं। अभी सभी बंदी जो है अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं और वो अपनी जो योग्यता है उसको काफ़ी हद तक जो है बढ़ा रहे हैं। उनके बोलने का जो तरीका है उसके अंदर बहुत परिवर्तन आया है। वो जिस प्रकार से जो है उन्होंने जितनी जल्दी सीखा है उससे निश्चित रूप से बहुत अच्छा प्रोग्राम जो है वो दे पाएंगे और सभी का जो मनोरंजन और शिक्षा का जो साधन है वो जुटा पाएंगे।
बिल्कुल निश्चित तौर से देखिए कि ये बड़ी पहल और एक बड़ा कदम कह सकते हैं कि कैदियों को एक मनोरंजन के साथ साथ में जो ज्ञान, उनकी जो जानकारी है, शिक्षाप्रद जानकारी, वो उनको नियम कानून कायदे तमाम तरह के वो सीखें, इस बात को लेकर एक महत्वपूर्ण कदम jail प्रशासन की तरफ से उठाया गया। आप साफ तौर से ये देख सकते हैं कि ये जिला कारागार Faridabad है और जहां जल्द ही एक jail का अपना एफएम रेडियो होगा और उस एफएम रेडियो पर न केवल कैदी मनोरंजन कर सकेंगे, अपनी फरमाइश के गीत भी सुन।